वो पाल पहुँचा ग्रूप कैप्टन वरुंड सिंग का पार्थिफ सरीर मुख्यमंत्रीर सिवराज सिंग चौहान ने किया परजनों को एक करोड की आर्थिक मदद का एलान नमस्कार मैं हूँ सिबंकुसवाहा और आप देख रहे हैं दाखबरदार नियोज मदद प्रदेश के मुख्यमंत्री सिवराज सिंग चौहान ने कहा मैं ग्रूप कैप्टन वरुंड सिंग को सद्धानजली अर्पित करता हूँ उनका अंतिम संसकार पूरे राज़की और सैन समान के साथ किया जाएगा आपको बता दें तमिल नाडू के कुन्नूर में हुई हेली काप्टर दुरगटना में बुरी तरह घायल होने वाले भारती वाहुसेना के ग्रूप कैप्टन वरुंड सिंग का बुद्धवार को निधन हो गया हेली काप्टर क्रैस में बुरी तरह जखमी होने के बाद भी ग्रूप कैप्टन वरुंड सिंग आठ दिन तक मौस से जंग लड़ते रहे हलाकि बहुत प्रयास करने के बाद भी डॉक्टर्स उन्हें बचाने ही पए और ग्रूप कैप्टन वरुंड सिंग का निधन हो गया भारती वायु सेना के इस जामवाज के निधन के बाद मद्ड़ प्रदेश सरकार ने उनके परिवार को एक करोड रुपे की सहाइता रासी देने का ऐलान किया है मद्ड़ प्रदेश के मुख्यमंत्री सिवराज सिंग चौहान ने गुरु वार को ये ऐलान किया मेडिया से बाचीत में सिवराज सिंग चौहान ने कहा मैं गुरुप कैप्टन वरुण सिंग को सध्धानजली अर्पित करता हूँ उनका अंतिम संसकार पूरे राजकी और सैन समान के साथ किया जाएगा मुख्यमंत्री सिवराज ने आगे कहा वरुण के पिता भी बहुत बहादूर है पूरा परिवार देश के प्रतिसम अर्पित है हम इस दुख की समय उनके साथ खड़े हैं आपको बता दें बैंगलूरू के मिलिटरी होस्पिटल में वरुण का इलाज चल रहा था जहां बुधवार को उनका निधन हो गया गुरुवार की दोपाहर गुरूप कैप्टन वरुण सिंग का पार्थिव सरीर बैंगलूरू से भोपाल लाया गया है जानकारी के मुताबिद भोपाल के एरपोर्ट रोड परिस्थिज सिटी कालोनी में गुरुप कैप्टन वरुण सिंग को स्रधान जिले अरपित की जाएगी इसके बाद अगले दिन यानि 17 दिसंबर को भदभदा विश्राम घाट पर उनका अंतिम संसकार किया जाएगा अधिक जानकारी के लिए देखते रहे दाखवरदार ने उस तब तक के लिए धन्नवाद झाले अगले झाले के लिए आएगी आएगी सिंगते लिएक द्सकार कारफवरदा कि जाएगा थे अवाद़ एगले आएगी लिएयोग आएगी।